Guys welcome back to amplifier connection. तो गाइस कैसे हो? तो आज है अपने पास फिर से 400 वोट स्टीरियो Amplifier, जिसके अंदर दो चैनल हैं अपने 200 प्लस 200 वोट के। और जो बोर्ड है वो आप लोगों को पता ही है कि कौन सा बोर्ड हम यूज करते हैं। हम इसके अंदर स्टीरियो का एक 400 वोट यूज नहीं करते, हम इसके अंदर 200 200 वोट के दो बोर्ड यूज करते हैं जो कि हमारे मोनो होते हैं। दो बोर्डों को मिला के, दो बोर्ड मोनो को मिला के हमारा ये स्टीरियो हो जाता है। तो बोर्ड कौन से हैं इसके अंदर वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक बार। तो गाइज इसके अंदर ये जो बोर्ड है ये 200 वोट मोनो अपना दो बोर्ड इसके अंदर लगे हुए हैं। और प्रीएम्प भी आप लोगों ने देख ही रखा होगा कि अपना जो प्रीएम्प है वो कौन सा है, तो वो प्रीएम्प इसके अंदर लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर इसके अंदर पैंतालीस जीरो पैंतालीस का लगा हुआ है। हालांकि जो ये बोर्ड है इसके अंदर दस हज़ार माइक्रोफैराड पचास वोल्ट के कैपेसिटर लगे हैं, जबकि Amplifier के अंदर जो बोर्ड यूज हुए हैं उनके अंदर दस हज़ार माइक्रोफैराड अस्सी वोल्ट के कैपेसिटर लगे हैं, क्योंकि इसके अंदर जो ट्रांसफार्मर है वो थोड़ी सी ज़्यादा वोल्ट का है, पैंतालीस जीरो पैंतालीस का है, ठीक है, इसलिए उसके अंदर अस्सी वोल्ट के कैपेसिटर हमें लगाने पड़े। तो बाकी इसके फीचर्स इसके अंदर देख सकते हो। दोनों चैनलों के लिए यहाँ पे बनाना कनेक्टर्स लगे हुए हैं लेफ्ट राइट के लिए, और जो ब्लैक यहाँ पे ये जो कनेक्टर है ये है हमारा कॉमन, यानी कि ग्राउंड का ये रहेगा, यानी कि जो ग्राउंड की वायर है दोनों स्पीकरों की इसमें लग जाएगी, और प्लस प्लस की लेफ्ट राइट की यहाँ पे लग जाएगी। बाकी जो ये स्पीकर्स की जो ये होते हैं सॉकेट, तो इनका कोई काम नहीं है, ये खाली बस वैसे ही लगा रखे हैं। जो आउटपुट मिलेगी वो यहाँ से आउट होके मिलेगी। और गाइज यहाँ पे लगे हुए हैं दो फैन अपने, जो कि देख सकते हो <clears throat> बारह वोल्ट के फैन हैं ये, दोनों ही बहुत अच्छे फैन हैं। इसकी कूलिंग के लिए प्रॉपर तरीके से कूलिंग इसको मिलती है। और इधर आरसीए सॉकेट लगी हुई है, तो आरसीए सॉकेट का पता ही होगा आपको क्या होता है। यहाँ पे आप जैसे कोई भी एलसीडी वगैरह कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, इनपुट आउटपुट के लिए भी इनका यूज किया जाता है, लेकिन हमने यहाँ पे इनको इनपुट के लिए ही यूज किया गया है। और यहाँ पे है गाइज अपने दो फ्यूज प्रोटेक्शन के लिए, जो कि अपना ट्रांसफार्मर होता है उसकी प्रोटेक्शन के लिए है ये, क्योंकि मान लो कई बार ट्रांसफार्मर होता है जो वो मान लो कई बार शॉर्ट हो जाता है या कुछ दिक्कत हो जाती है तो ज़्यादा एम्पियर खींचने लग जाता है, तो उसके लिए फिर जो ये अपने फ्यूज हैं ये उड़ जाएंगे। और अगर मैं इसकी बात करूं कि इसके ऊपर कितने speaker आप लोग चला सकते हो, काफ़ी बंदों के ये क्वेश्चन होते हैं कि सर जो Amplifier है इस पे कितने speaker चल पाएंगे, तो वो आप लोगों को इसमें मैं बता देता हूँ। इस Amplifier पे गाइज आप लोग ना, हम तो यूज़ करते हैं पंद्रह पंद्रह इंची के यूज़ करते हैं, ठीक है, पंद्रह पंद्रह इंची के। ये भी डिपेंड करेगा कि भाई आप कितनी वोट के speaker यूज करना चाहते हो, ठीक है। दूसरी चीज़ जैसे बारह बारह इंच के होते हैं ना, तो बारह बारह इंच के चार speaker आप इस पे आसानी से यूज कर सकते हो, speaker हो या फिर वूफर हो, ठीक है। वूफर का मतलब समझ रहे हो ना, वूफर या speaker दोनों चार आप यूज कर सकते हो। जैसे डीजे वाले होते हैं speaker बारह बारह इंच के, वो चार speaker इसके अंदर आसानी से चल जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है। बाकी क्या होता है कि कुछ लोग सबवूफर भी यूज़ करते हैं तो इसमें एक साइड सबवूफर भी यूज़ कर सकते हो, एक साइड speaker भी यूज़ कर सकते हो। तो ये दोनों के लिए है, कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है तो दोनों इस पर आप आसानी से यूज़ कर सकते हो। हालाँकि अगर मान लो आपको प्रॉपर तरीके से सबवूफर यूज़ करना है तो उसके लिए फिर आप 2.1 जो Amplifier है वो भी बनवा सकते हो। लेकिन ये जो Amplifier है गाइज, ये है अपना 400 वोट का स्टीरियो, और जो 400 वोट में अपना 2.1 बनता है वो बनता है 100 प्लस 100 प्लस 200 वोट का, ठीक है। ये है अपना 200 प्लस 200 वोट का। और <clears throat> अगर बात करें और फीचर्स की तो गाइज इसके अंदर अपने दोनों चैनलों के लिए speaker प्रोटेक्शन लगी हुई है, लेफ्ट और राइट के लिए दोनों के लिए speaker प्रोटेक्शन है। मान लो कभी भी कोई भी शॉर्ट सर्किट हो जाता है Amplifier के अंदर, तो जो हमारा Amplifier है वो डीसी पावर आउट करने लगता है। जहाँ पे speaker की वायर कनेक्ट करेंगे यहाँ हम, तो यहाँ पे कभी-कभी जो Amplifier सर्किट होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, तो वो डीसी पावर देने लग जाते हैं डायरेक्ट, तो जिससे जो हमारा speaker है वो डैमेज हो जाता है। तो speaker की प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे speaker प्रोटेक्शन लगी हुई है पहले से ही। अगर मान लो कोई दिक्कत होती भी है तो जो आपके speaker हैं वो बिल्कुल सेफ रहेंगे। तो गाइज अगर आपको Amplifier चाहिए तो आप ऑर्डर कर सकते हो, मेरा Whatsapp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको बोर्ड चाहिए तो बोर्ड के लिए भी आप ऑर्डर कर सकते हो, बोर्ड भी आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और बोर्ड का रेट मैं यहाँ पे बता सकता हूँ, बोर्ड का जो प्राइस है गाइज वो अपना चौदह सौ रुपये है, चौदह सौ रुपये प्लस डिलीवरी चार्ज, ठीक है। बाकी Amplifier का जो रेट है वो साढ़े आठ हज़ार रुपये है प्लस डिलीवरी चार्ज। बाकी मेरे को Whatsapp.